तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे ओकाया की तरफ से आने वाले फास्ट F2B की, क्योंकि हम आए हुए हैं ओकाया के शोरूम पर। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स के अंदर आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर मिल जाएंगे। F2B के अंदर आपको सब्सिडी कितनी मिलेगी, कलर कौन कौन से दिए गए हैं, वारंटी में क्या कुछ कवर है और इसकी टॉप स्पीड मैक्स कितनी जा सकती है, इसकी डाउन पेमेंट कितनी है, वो सारी इन्फॉर्मेशन एक एक करके शेयर करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। ओकाया के ही दो इलेक्ट्रिक स्कूटर का हम वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड कर चुके हैं, जिसमें से एक है F4 जो एक हाई स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटर है 160 किलोमीटर के range के साथ में, और दूसरा है क्लासिक 150 जो एक नॉन आरटीओ व्हीकल है, आप उसको विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस के भी चला सकते हैं। अभी बात करते हैं फास्ट F2B की, तो यहाँ पर दो चाबियों का सेट मिल जाएगा और दो ही रिमोट मिल जाएंगे। रिमोट के अंदर जो पावर बटन है इसको दो बार प्रेस करने के बाद में स्कूटर रेडी टू मूव हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कीलेस राइड का ऑप्शन मिलता है, साथ में आपको एंटी थेफ्ट अलार्म का फीचर भी दिया गया है। की स्विच में देखेंगे चाबी नहीं लगी हुई है बट स्कूटर स्टार्ट है। वहीं पर अगर इसको दोबारा से बंद करना हो तो अनलॉक बटन को प्रेस करेंगे एक बार तो स्कूटर दोबारा से बंद हो जाएगा। अब क्योंकि एक आरटीओ व्हीकल है तो इसके लिए आपको ड्राइविंग लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन दोनों की ही जरूरत पड़ने वाली है। की स्विच के पास में एक हुक मिल जाएगा जो फोल्डेबल है और इसके ऊपर आप एक डेढ़ किलो तक वजन टांग सकते हैं। स्पेस की बात कर लें तो ठीक ठाक मिल जाएगा, छोटे मोटे सामान आप यहाँ पर रख सकते हैं हैंडल के पास में। अगर आपको मोबाइल चार्ज करना है तो यहीं पे एक यूएसबी पोर्ट भी दिया गया है, कैप के साथ में आता है ताकि पानी या फिर मिट्टी वगैरह इसके अंदर ना जाए। अब आ जाते हैं F2B के स्विचेस की तरफ। तो लेफ्ट साइड में आपको हाई बीम लो बीम के लिए, इसके नीचे की तरफ टर्न इंडिकेटर और हॉर्न के लिए स्विचेस मिल जाएंगे। राइट साइड में आ जाए तो यहाँ पर हेजार्ड के लिए, इसके नीचे की तरफ इसकी डीआरएल और हेडलैम्प ऑन ऑफ करने के लिए, इसके नीचे की तरफ हॉर्न के लिए स्विचेस दिए गए हैं। साइड में आ जाए तो इसके जो तीन मोड दिए गए हैं उसके लिए आपको स्विच मिल जाएगा और इसके नीचे की तरफ आपको रिवर्स के लिए डेडिकेटेड स्विच दिया गया है। अब आ जाते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। तो यहाँ पर आपको मिलने वाली है ऑरेंज कलर के साथ में डिजिटल डिस्प्ले, जिसके अंदर आप गाड़ी की स्पीड देख सकते हैं, बैटरी के परसेंटेज चेक कर पाएंगे, ओडोमीटर की रीडिंग और रियल लाइफ आपको क्या range मिलने वाली है वो भी यहाँ पर शो होती है। इसके जो तीन मोड्स हैं उसके लिए बटन दिया गया है और जैसे ही आप उसको मोड को चेंज करते हैं आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी शो होगा कि कौन से मोड पे गाड़ी चल रही है अभी। और जैसे ही मोड चेंज करते हैं वैसे ही आपकी जो रियल टाइम range है वो भी चेंज होती है, ताकि बेटर आइडिया मिल जाए आपको कि जहां पर हम जा रहे हैं उसके अंदर कौन से मोड को यूज में करना है। टॉप स्पीड की बात करें तो पावर मोड के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं 77 किलोमीटर पर आवर की स्पीड शो हो रही है, बट ये भी मेन स्टैंड के ऊपर है और अंडर लोड नहीं है। रियल लाइफ में चलाएंगे तो आपको वहां पर 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड आराम से मिल जाएगी। हैंडल बार के ऊपर ही टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं जो एलईडी के अंदर हैं। इसके नीचे की तरफ आएंगे तो नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस मिल जाएगा। इसी के थोड़ा नीचे जो है आपको ओकाया का लोगो दिया गया है। हेडलैम्प की बात कर लें तो फुल्ली एलईडी के अंदर है, यहाँ पर हेडलैम्प भी एलईडी में मिलेगा और डीआरएल्स भी एलईडी के अंदर दिए गए हैं जो काफी अच्छी लुक के साथ में आते हैं। गाइस अगर आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो इसी तरह की डिटेल्ड वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। बिना देरी के आ जाते हैं इसके फ्रंट सस्पेंशन की तरफ। तो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर। अब ओकाया के सभी स्कूटर में मैंने नोटिस करा कि जो फ्रंट सस्पेंशन है उसके जो शॉकर हैं उसके अंदर अच्छा खासा डिस्टेंस दिया गया है, जिसकी वजह से इनकी लाइफ अच्छी हो जाती है। फ्रंट टायर की बात कर लेते हैं तो सीएट के ट्यूबलेस टायर मिल जाएंगे जिनकी साइज होने वाली है 90 बाई 90 की।
बारह इंच की स्टील व्हील रिम के साथ में आते हैं। फ्रंट फेंडर बॉडी कलर के अंदर है और इसके ऊपर राउंड शेप के अंदर रिफ्लेक्टर मिल जाएगा। साइड में ओकाया की स्टिकरिंग दी गई है। तो गाइस F2B की फ्रंट साइड कवर करने के बाद में आ जाते हैं इसकी राइट साइड प्रोफाइल की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं फुटबोर्ड की, तो फ्लैट दिया गया है और इसकी साइज की बात करें तो कई भाई लोग पूछते हैं कि एलपीजी का सिलेंडर रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं, तो भाई इस स्कूटर में तो आप आराम से रख पाएंगे। सीट की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको काफ़ी सॉफ्ट कुशन्स दिए गए हैं और अगर इसकी साइज को भी देख लें तो दो लोग आराम से बैठ सकते हैं इसके ऊपर। सीट के साइड पैनल सिंपल लुक के साथ में आते हैं, यहाँ पर आपको कोई भी ग्राफिक्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे, बट फास्ट F2B की थ्री डी बेजिंग जरूर दी गई है। पिलियन राइडर के लिए अलग से फुटरेस्ट दिए गए हैं जिनको आप इजीली फोल्ड और अनफोल्ड कर सकते हैं। इसके ऊपर आपको रबराइज ग्रिप भी मिल जाएगी ताकि बैठते या फिर उतरते वक्त यहाँ पर स्लिप होने के चांसेस नहीं रहेंगे। रियर साइड में ड्यूल कोइल शॉक एब्जॉर्बर मिल जाएंगे जिनको आप राइडर के हिसाब से एडजस्ट भी कर पाएंगे। यहाँ पर मिलने वाली है आपको 1200 वाट की BLDC hub motor जो रियर टायर व्हील हब के अंदर फिट है। 2500 वाट इसका पीक पावर होने वाला है। स्विंग आर्म के कवर बॉडी कलर के अंदर दिए गए हैं। वहीं पर आ जाते हैं इसके रियर टायर की तरफ, तो जैसे आपको फ्रंट में दिया गया था 90 बाई 90 का, उसी सेम साइज का टायर आपको रियर साइड में मिल जाएगा 12 इंच की व्हील रिम के साथ में। टायर के ऊपर की तरफ एक छोटा सा टायर हगर भी मिल जाएगा ताकि कीचड़ वगैरह टायर से लग के पूरी बॉडी के ऊपर ना फैले। तो गाइस फ्रंट और राइट साइड कवर करने के बाद में आ जाते हैं रियर साइड प्रोफाइल की तरफ। तो सीट के पास में आपको मेटल की ग्रिप रेल मिल जाएगी जो ब्लैक मैट फिनिश के अंदर दी गई है। टेल लैम्प की बात कर लें तो काफ़ी अच्छी डिजाइन के साथ में है और यहाँ पर पूरा सेटअप एलईडी के अंदर है। इसके जो टर्न इंडिकेटर हैं वो भी आपको एलईडी के अंदर ही मिलेंगे। नीचे एक छोटा रिफ्लेक्टर है और नंबर प्लेट लाइट मिल जाएगी जो भी एलईडी के अंदर है। नंबर प्लेट लगाने के लिए प्रॉपर स्पेस मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर नंबर प्लेट लगेगी क्योंकि ये एक हाई स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटर है। लेडीज फुटरेस्ट आपको एल्यूमिनियम के साथ में दिया गया है जिसको आप इजीली फोल्ड और अनफोल्ड कर सकते हैं। कई इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपने देखा होगा लेडीज फुटरेस्ट के लिए अलग से चार्ज किया जाता है एसेसरीज के अंदर, बट इस स्कूटर के अंदर तो भाई साथ में ही मिल जाएगा। मेन स्टैंड और साइड स्टैंड दोनों ही मिल जाएंगे, अपने हिसाब से आप इनको यूज में ले सकते हैं। नीचे की तरफ जो ब्लैक कलर का ये बॉक्स देख रहे हैं मेटल का, इसके अंदर बैटरी रखी हुई है। इसके अंदर मिलेगी आपको 2.2 किलोवाट की लिथियम फेरोफॉस्फेट बैटरी जो लिथियम आयन बैटरी से लगभग दुगनी लाइफ के साथ में आती है। इसको चार्ज करने के लिए लगभग आपको 4 से 5 घंटे देने होंगे। उसके बाद में आप अस्सी पिचासी किलोमीटर तक पर चार्ज की range ले सकते हैं। अंडर सीट स्पेस में एक एमसीबी स्विच मिल जाएगा और अगर इसके बूट स्पेस को भी देखें तो काफ़ी डीप है, लगभग 25 लीटर तक का स्पेस आपको यहाँ पर मिलने वाला है। फुल साइज तो नहीं बट एक छोटी साइज का हेलमेट आप यहाँ पर रख पाएंगे। कलर ऑप्शन की बात करें तो इस स्कूटर के अंदर आपको टोटल 6 कलर मिल जाएंगे। एक बार वारंटी के लिए बात करते हैं और फिर सीधे चलते हैं प्राइसिंग की तरफ। तो यहाँ पर आपको 3 साल और 30,000 किलोमीटर की वारंटी मिलती है जो भी पहले हो जाए। और वारंटी के अंदर क्या क्या कवर रहेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो battery, charger, motor, controller, rim, suspension, wiring, ये सभी चीजें कवर रहेंगी। सब्सिडी के मिलेंगे आपको ग्यारह हजार एक सौ चौंसठ रुपए। वहीं पर लेटेस्ट एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो वो रहेगी ninety nine thousand nine hundred fifty rupees. पंद्रह हजार के डाउन पेमेंट पर आप F2B को अपने घर पर ले जा सकते हैं। वहीं पर EMI को देखें तो वो भी आपको लगभग तीन हजार रुपये पर मंथ की पड़ने वाली है। तो गाइज ये था आज का video Okaya fast F2B के ऊपर।
इस तरह की कंप्लीट और डिटेल्ड वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के अंदर। Take care and thanks for watching.